Economics Virtual Classes में आप सभी का स्वागत है। भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास के अंतर्गत आज हम निर्धनता के बारे में जानेंगे कि निर्धनता किसे कहते हैं और निर्धनता रेखा का निर्धारण किस प्रकार किया जाता है।
आज कहाँ से आ रही हो पिंकी?
मैं तो शॉपिंग मॉल गई थी, लेकिन शॉपिंग मॉल के पास मुझे बहुत सारे ऐसे लोग मिले जो झोपड़ियों में रहते हैं और भोजन मांग कर गुजारा करते हैं। वह कह रहे थे कि वो बहुत गरीब हैं। मुझे ये बताओ कि गरीब कौन होता है और वो क्यों गरीब बन जाते हैं?
गरीब को निर्धन कहते हैं, जिनके पास पैसे नहीं होते। मेरी समझ में ठीक से नहीं आया, क्यों ना हम अपने अर्थशास्त्र के मास्टर जी श्री Pradeep Negi सर से पूछें। हाँ, यह ठीक रहेगा। हमारे पाठ्यक्रम में भी इसके बारे में बताया गया है।
आओ तो फिर चलते हैं।
हाँ तो बच्चों बताओ, कौन सी पाठ्य वस्तु तुम्हें समझ में नहीं आ रही?
मास्टर जी, गरीबी क्या होती है और ये लोग गरीब क्यों होते हैं, हमें समझ में नहीं आ रहा।
देखो बच्चों, गरीबी को ही निर्धनता कहते हैं। निर्धनता वह सामाजिक स्थिति है जिसमें समाज का एक भाग अपने जीवन की अनिवार्य आवश्यकताओं की संतुष्टि करने में असमर्थ रहता है, उसे ही हम निर्धनता कहते हैं।
सर, अनिवार्य आवश्यकता क्या होती है?
पिंकी, तुमने बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा है। अब मैं तुम्हें इस पाठ को विस्तृत रूप में पढ़ाऊंगा जिससे तुम्हें निर्धनता के बारे में स्पष्ट जानकारी प्राप्त होगी। तो प्यारे बच्चों, आज हम निर्धनता के बारे में जानेंगे कि आखिर निर्धनता होती क्या है। तो इस अध्याय में हम जानेंगे कि निर्धनता के विभिन्न लक्षण कौन-कौन से होते हैं, निर्धनता की अवधारणा कौन-कौन सी होती है, उसको हम इसमें समझने का प्रयास करेंगे। निर्धनता को हम कैसे मापते हैं, इसकी आलोचनात्मक समीक्षा करेंगे। निर्धनता निवारण के जो कार्यक्रम हैं कौन-कौन से हैं, उसको समझकर फिर उसकी समीक्षा करेंगे। कोई भी ऐसा समाज कभी सुखी और संपन्न नहीं हो सकता जिसका अधिकांश सदस्य निर्धन और दयनीय हो। ये हमारे एडम स्मिथ जो महान अर्थशास्त्री थे, उन्होंने कहा था कि सभी समाज में दुखी और संपन्न लोग हो सकते हैं, जिसके अधिकांश सदस्य निर्धन और दयनीय भी हो सकते हैं। तो हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था कि अब जो सरकार ने नई आर्थिक नीति अपनाई थी, उसके प्रभाव से हमारे देश में जो निर्धनता निवारण का जो लक्ष्य रखा गया था, आज़ादी के बाद से वो सफल हो पाया कि नहीं। सरकार ने सभी पंचवर्षीय योजनाओं के विकास में निर्धनता को कम करने का लक्ष्य रखा था, जिसका उद्देश्य था समाज के निर्धनतम और सबसे पिछड़े सदस्यों को निर्धनता की मुख्य धारा से हटाकर एक ऐसी धारा में शामिल किया जा सके जिनसे उनका जीवन खुशहाल हो सके। संविधान सभा को संबोधित करते हुए उन्नीस में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि स्वतंत्रता की प्राप्ति तो एकमात्र कदम है, एक सुअवसर आरंभ मात्र है, अभी और बहुत सी महान उपलब्धियाँ और विजयोत्सव हमारी परीक्षा में है, प्रतीक्षा में है। ये होंगे निर्धनता, अज्ञानता और अवसरों की असमानताओं के अनुमूलन के उत्सव। अर्थात नेहरू ने कहा था कि आज़ादी के बाद से हमारा जो सबसे बड़ा लक्ष्य है वो निर्धनता, अज्ञानता, रोगी और अवसरों की असमानताओं का उन्मूलन करना, उनको समाप्त कर देना, अर्थात निर्धनता को धीरे धीरे समाप्त करना। किंतु आज हम देख रहे हैं कि हमारे जो जनसंख्या उसका पांचवा हिस्से पूरे विश्व की जनसंख्या का निर्धनता का कुल पाँचवें हिस्से से अधिक निर्धन केवल भारत में रहते हैं, अर्थात गरीब लोग भारत में रहते हैं। यहाँ 26 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको जो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। मूलभूत आवश्यकताएँ रोटी, कपड़ा और मकान हो सकते हैं। निर्धनता के स्थान स्थान पर समय समय पर अलग अलग स्वरूप हैं। इसकी अनेक प्रकार से व्याख्या की जाती है। मोटे तौर पर निर्धनता ऐसी मानी जाती है जिससे सभी व्यक्ति बचना चाहते हैं। अर्थात निर्धनता, निर्धन तथा धनी दोनों के लिए विश्व को बदलने का एक आह्वान है, ताकि अधिक से अधिक लोग पेट भर भोजन नसीब हो सके, सिर छुपाने के लिए उन्हें जगह मिल सके, चिकित्सा व शिक्षा की सुविधाएँ उनको प्राप्त हो सके और हिंसा के लिए उनका बचाव हो सके। ये सारी चीज़ें रोटी, कपड़ा, मकान होना हर एक व्यक्ति के लिए आवश्यक है। यह भी हम जानेंगे कि निर्धनता कम करने के लिए कौन-कौन सी नीतियाँ सफल हो सकती हैं, कौन सी नहीं। समय के अनुसार इनमें बदलाव भी आ सकता है। हम निर्धनता को परिभाषित करना, इसका मापन, अध्ययन, अनुभव भी हमें करना होगा कि निर्धनता को हम कैसे मापें। कहीं आय, उपभोग का स्तर, कहीं सामाजिक मूल्य, जोखिम, संवेदनशील आदि पर भी हमें विचार करना होगा, क्योंकि आज के युग में ये चीज़ें भी शामिल हैं। अब प्रश्न आता है कि निर्धन कौन है, आखिर निर्धन या गरीब लोग कौन है? तो हमने देखा होगा प्राय सभी गाँव क्षेत्रों में, शहरों में कुछ लोग धनी तो कुछ निर्धन होते हैं। इसमें एक छोटा सा उदाहरण अन्नू और सुधा की कहानी दे रखी है। अन्नू और सुधा की कि ये दो लोग हैं, इसमें एक निर्धन है जो अपनी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाता, इसलिए वो निर्धन ही रह जाते हैं। और एक ऐसा है जिस जो अपनी जो आर्थिक संसाधनों से संपन्न है और अपनी मन की इच्छाओं और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में उसको सुविधा होती है। तो ये कहानी आप लोगों को पढ़नी चाहिए। तो अन्नू और सुधा की कहानी उनके जीवन की विषमताओं के चरण बिंदुओं का उदाहरण हो सकती है। आपने देखा होगा रेडी वाले, गली में काम करने वाले, मोची, मालाएँ बनाने वाली महिलाएँ, कागज बीनने वाले, फेरी वाले, भिखारी आदि शहरी क्षेत्रों में अति निर्धन और जोखिम भरा जीवन व्यतीत करने वाले वर्ग हैं। ये बहुत ही ज़्यादा निर्धन लोग होते हैं। इनकी परिसंपत्तियाँ बहुत कम होती है। परिसंपत्ति मतलब घर, मकान, खेत कम होते हैं। ये कच्चे घरों में रहते हैं और इनकी दीवारें धूप, मिट्टी आदि, छत, बांस, कमजोर लकड़ियों की बनी होती है, इसलिए बहुत निर्धन होते हैं। और कुछ निर्धन ऐसे होते हैं जिनके पास घर भी नहीं होते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनों के पास प्राय भूमि भी नहीं होती है।
यदि किसी के पास भूमि हो तो वो सूखी और बंजर होती है और कितने को ही दिन में दो बार भोजन नहीं मिल पाता। अधिकतम निर्धन परिवार जीवन उनका भूख और भुखमरी से होता है। साक्षरता दर उनमें नहीं होती है। कौशल पढ़े लिखे ना होने के कारण उसमें कार्य करने की कौशलता का भी समावेश नहीं होता, उनसे वंचित रहते हैं। इसलिए आर्थिक रूप से वो अच्छे कार्य नहीं कर पाते हैं। निर्धन श्रमिकों के रोजगार भी निश्चित नहीं होते और समाज के निर्धन वर्गों का कुपोषण बहुत ही गंभीर स्तर तक होता है। बहुत अधिक कार्य करने से अपंगता, गंभीर बीमारी आदि उनके शरीर को कमजोर बना देती है। साहूकार से उधार लेने के लिए वह विवश होते हैं और साहूकार उन्हें ऊंची ब्याज दर पर धन देता है, जिससे वो जीवन पर्यंत ऋणग्रस्त होते हैं और उससे मुक्त नहीं हो पाते हैं। तो निर्धन का जीवन जोखिम भरा होता है। निर्धारित मजदूरी बढ़ाने के बारे में वो बात नहीं कर पाते, इसलिए उनका शोषण लगातार होता रहता है। अधिकांश निर्धन परिवारों को बिजली भी उपलब्ध नहीं होती, प्राय लकड़ी या उपलों की आग पर ही वह अपना खाना पकाते हैं। निर्धन लोगों को स्वच्छ पीने का पानी भी सुलभ नहीं होता। रोजगार में भागीदारी स्त्री पुरुष के बीच बहुत बड़ी असमानता भी दिखाई देती है। शिक्षा सुविधाओं तथा परिवार आदि में असमानता रहती है। निर्धन महिलाओं को अपने बच्चों की देखभाल करने के लिए भी छुट्टी अधिकतर नहीं मिलती है, जिसके कारण उनके बच्चे जन्म लेने के बाद स्वस्थ नहीं रहते हैं और कमजोर हो जाते हैं। ये सारी समस्या अधिकांश कृषि मजदूर और शहरी मजदूरों के बीच में पाई जाती है। निर्धनता रेखा आखिर है क्या? इसको भारत सरकार ने बनाया है और इसका हम अवलोकन करते हैं कि निर्धनता रेखा हमने यहाँ पे एक बीच में आप देख रहे हैं, ये निर्धनता रेखा है और ये काली रंग की, तो इसमें ये निर्धन लोग होते हैं, पूर्णतः निर्धन, बहुत निर्धन और निर्धन। उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक कुछ कम निर्धन होते हैं, मध्यम वर्ग होता है, उच्च मध्यम वर्ग और फिर धनी आ जाते हैं, फिर बहुत अमीर, उसके बाद लखपति और फिर करोड़पति लोग होते हैं। तो निर्धनता रेखा से नीचे वाले ये लोग होते हैं और निर्धनता रेखा से ऊपर वाले ये वाले होते हैं।
विद्वान निर्धनता को पहचान उनके व्यवसाय, संपत्ति आदि के आधार पर भी करते हैं। ग्रामीण निर्धनता प्राय भूमिहीन कृषि श्रमिक होते हैं, जिनकी अपनी भूमि नहीं होती और उनकी जो खेत होते हैं बहुत छोटे होते हैं। छोटी जोतों का मतलब बहुत छोटे खेत होते हैं। और कई जो श्रमिक होते हैं भूमिहीन होते हैं, मजदूर होते हैं और गैर कृषि कार्य करते हैं। फसल काटना, बोना, अनाज को मंडी ले जाना, ट्रक चलाना, ट्रैक्टर चलाना आदि। ये दूसरों के खेतों में, काश्तकारों के खेतों में कार्य करते हैं। और शहरी क्षेत्रों में अधिकांश निर्धन गाँव के ही वे लोग होते हैं जिनको कार्य नहीं मिल पाता है, जिनके पास अपनी भूमि नहीं होती। तो तरह तरह के अनियमित कार्य करते हैं। अनियमित कार्य वो कार्य होते हैं जो कभी भी छूट जाते हैं, जो रेगुलर बेस पे नहीं होते हैं। तो ये लोग सड़क के किनारे गलियों में घूम घूम कर कुछ सामान आपको बेचते हुए दिखाई देंगे। निर्धन की पहचान कैसे की जाती है? अब निर्धनता आपने पढ़ा, अब निर्धनता की पहचान कैसे होती है? यदि भारत में निर्धनता की समस्या का समाधान करना पड़े तो उसे निर्धनता के कारणों का अनुमूलन करने के लिए व्यवहारिक और धारणीय रणनीति बनानी होगी। निर्धनता जन समुदाय को उसकी दक्ष दशा से उबारने के लिए कुछ उपयुक्त योजना बनानी होगी और इसके इसके लिए सरकार को सबसे पहले निर्धनता की पहचान करनी होगी कि आखिर निर्धन है कौन, क्योंकि योजना को लाभ निर्धन की बजाय संपन्न लोग ले जा लेते हैं। तो इसके लिए एक स्केल बनाना पड़ेगा कि कितने लोग निर्धनता रेखा से नीचे हैं। तो दादा भाई नौरोजी, जो हमारे पहले अर्थशास्त्री भी कहा जाता उनकी अवधारणा थी तो उन्होंने जेल के कैदियों के लिए सबसे पहले भोजन की बाजार कीमतों का मूल्यांकन कर जेल की निर्वाह लागत का आंकलन किया था। किंतु बंदीगृह जेलों में केवल वयस्क व्यक्ति ही होते हैं और वास्तविक समाज में देखा जाए तो बच्चे भी होते हैं जो बहुत गरीब होते हैं। अतः इस जेल लागत में कुछ परिवर्तन कर उन्होंने निर्धन रेखा तक पहुँचने का प्रयास किया। इसके लिए उन्होंने माना कि कुल जनसंख्या में से एक तिहाई बच्चे भी होते हैं जो गरीब होते हैं।
निर्धनता क्या है? यह हमारे जो अर्थशास्त्री रहे रफीन खान और डेमियन कलन, इन्होंने निर्धनता की स्थिति को बहुत ही संक्षेप में बताया है कि निर्धनता भूख है, निर्धनता बीमारी है और डॉक्टर को निखा, दिख, ना दिखा पाना भी निर्धनता है। स्कूल ना जाना भी निर्धनता है या निरक्षर रहना, अनपढ़ रहना भी निर्धनता है। बेरोजगारी भी निर्धनता है। स्वच्छ पानी ना मिलना, भोजन ना मिलना, ये सब निर्धनता है। ये विचार थे साइन रफीन खान और डैमिनियल कल्लोन के। इस चार्ट के आधार पे हम जानेंगे कि आखिर निर्धनता रेखा से नीचे कौन रहते हैं और निर्धनता से ऊपर कौन से व्यक्ति रहते हैं। तो आप देख रहे हैं कि सदैव निर्धन कुछ लोग, ये जो निर्धनता रेखा बनाई गई है, इसमें ये लोग हमेशा नीचे रहते हैं, निर्धन से कभी भी ऊपर नहीं उठ पाते, बहुत गरीब होते हैं। सामान्य तथा निर्धन ये सामान्य होते हैं, इनमें कभी-कभी कोई व्यक्ति थोड़ा बहुत निर्धनता रेखा से ऊपर हो जाता है, लेकिन अधिकांश लोग निर्धन ही रहते हैं। इसे चिरकालीन निर्धन बोलते हैं, जो बहुत थोड़े समय में उतार चढ़ाव आते हैं जिनके। इसके बाद आ गया आपका चक्रीय निर्धन और अनियमित निर्धन, जिनको अल्पकालीन निर्धन बोलते हैं। ये कभी निर्धन रेखा से नीचे चले जाते हैं, कभी ऊपर चले जाते हैं। और ये चक्रीय निर्धन व्यापारिक दशाएँ और कई प्रकार की और कंडीशन होती हैं जिसके कारण ये होता है। और अनियमित निर्धन वो होते हैं जो अधिकांश निर्धनता रेखा से थोड़ा ऊपर होते हैं और कुछ लोग नीचे होते हैं। इसके बाद गैर निर्धन वो होते हैं जो कभी भी निर्धन नहीं होते। इसमें उच्च मध्यम वर्ग और मध्यम वर्ग तथा अमीर लोग आते हैं, तो ये हमेशा निर्धन रेखा से ऊपर होते हैं। तो अधिकांश जो निर्धन रेखा से नीचे होते हैं वो चिरकालीन निर्धन और कुछ अल्पकालीन निर्धन होते हैं। तो उनका उपभोग का स्तर कम होता है और इसका लिए एक सूत्र दिया गया है। यहाँ से इन्होंने सूत्र बताया है कि जेल के जो वयस्क कैदी होते थे उनकी निर्वाह लागत 3.4 होती थी, अर्थात लागत कम थी, निर्वाह लागत कम थी, जिसके कारण हम कह सकते हैं कि वो निर्धनता रेखा से नीचे थे। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में निर्धन जो अनुपात हुआ उसकी गणना योजना आयोग द्वारा की गई और उन्नीस सौ बासठ में एक अध्ययन दल गठित किया गया। 1979 में एक प्रभावी उपभोग मांग और न्यूनतम आवश्यकता अनुमान कार्यबल गठित किया गया। इसके बाद 1989 में अर्थशास्त्रियों ने निर्धनता को निर्धारित करने की परिभाषा दी, जिसे जनसंख्या में बांटा जा सकता था दो भागों में, निर्धन तथा गैर निर्धन। इन रेखाओं को अलग करती है जो। तो निर्धन कई प्रकार के होते हैं, कुछ पूर्णतः, कुछ निर्धन, बहुत निर्धन और निर्धन। इस सभी प्रकार के निर्धन वर्गों में कई उपवर्ग भी होते हैं, मध्यम वर्ग, उच्च मध्यम वर्ग, धनी वर्ग और पूर्णतः धनी वर्ग। निर्धनता का वर्गीकरण। निर्धनता के वर्गीकरण की कई विधियां हैं। एक विधि के अनुसार हम सर्वदा निर्धन और सामान्यतः निर्धन व्यक्तियों में भेद कर सकते हैं। निर्धन व्यक्तियों में वे व्यक्ति आते हैं जिनके पास कभी-कभी कुछ धन आ जाता है। उदाहरण के लिए अनियमित मजदूर, ऐसे मजदूर जिनको लगातार काम नहीं मिलता है। इन दोनों वर्ग को मिलाकर हम एक चिरकालिक निर्धन वर्ग का नाम देते हैं। एक ऐसा वर्ग भी है जो निरंतर निर्धन और गैर निर्धन वर्गों के बीच झूलता रहता है। उदाहरणतः छोटे किसान और मौसमी मजदूर, जिसमें मौसम के अनुसार काम मिलता है। इन्हें यदा कदा निर्धन कहेंगे। जब इनको काम मिलता है तो ये थोड़े धनी हो जाते हैं और जब इनका भाग्य साथ नहीं देता फिर निर्धन हो जाते हैं। ऐसी अल्पकालीन निर्धन होते हैं कुछ, एक गैर निर्धन होते हैं। अब निर्धनता रेखा के बारे में हम जानते हैं कि कैसे इसको आ, सरकार ने परिभाषित किया है। तो निर्धनता रेखा को निर्धारण करने के लिए कई विधियां होती हैं जिससे पता चलता है कि ये लोग निर्धन रेखा से नीचे हैं। एक विधि तो न्यूनतम कैलोरी की है जो सरकार ने परिभाषित की है, उपभोग के मौद्रिक मान प्रति व्यक्ति व्यय निर्धारण करने की विधि कहेंगे। इसके अनुसार ग्रामीण व्यक्ति को 2400 और शहरी व्यक्ति को 2100 कैलोरी का न्यूनतम उपभोग मिलना चाहिए। अर्थात एक ग्रामीण व्यक्ति को 2400 कैलोरी भोजन, उसके जो विटामिन्स बोला जाएगा, कैलोरी वाला भोजन, वो 2400 सरकार ने निर्धारित किया है और शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी निर्धारित किया है कि इससे कम जिसका उपभोग होगा वो गरीबी रेखा से नीचे माना जाएगा।
उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में निर्धनता रेखा को ग्रामीण क्षेत्रों में तीन सौ अट्ठाईस रुपये प्रति व्यक्ति प्रति माह उपभोग के रूप में और शहरी क्षेत्रों में चार सौ चौवन रुपये प्रति व्यक्ति प्रति माह के रूप में परिभाषित किया गया। अर्थात एक व्यक्ति जिसको तीन सौ अट्ठाईस रुपये प्रति माह उपभोग कार्य के लिए मिलते हैं, किन क्षेत्रों में? ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरी क्षेत्रों में चार सौ चौवन रुपये मिलते हैं, तो हम कहेंगे कि ये लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं। इससे ऊपर जिनको उपभोग के लिए पैसा मिलता है तो कमाते हैं, तो हम कहेंगे वो गरीबी रेखा से ऊपर है। यद्यपि हम हमारी सरकार निर्धन परिवारों की पहचान के लिए मासिक प्रति व्यक्ति उपभोग व्यय को परिवार के आय के स्रोत के रूप में प्रयोग करती है, तब भी निर्धन परिवारों को पहचानना एक कठिन कार्य है। अनेक विद्वानों का मत है कि सबसे बड़ी समस्या यह है कि हम निर्धनों को एक वर्ग मान लेते हैं और अति निर्धनों और अन्य निर्धनों में कोई अंतर नहीं कर पाते हैं। भोजन हुआ या कुछ चुनी हुई वस्तुएँ हो गई जो उपभोग व्यय को आय का प्रतीक मानती है, तो अर्थशास्त्रियों को इसमें आपत्ति है कि वो कहते हैं कि केवल उपभोग को ही आपने मापदंड रखा है, जबकि आदमी की कई और मूलभूत आवश्यकताएँ भी हो सकती हैं। इसके साथ आय संपत्ति के स्वामित्व में भी निर्धनता निर्धारित की जा सकती है, जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा, पेयजल, स्वच्छता आदि की सुलभता ये निर्धन रेखा में शामिल होनी चाहिए। जिन लोगों को बुनियादी शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा, स्वच्छता, जल आदि प्राप्त नहीं हो सकता है तो वो भी निर्धन होने चाहिए, ये कई अर्थशास्त्रियों ने कहा है। इसके साथ निरक्षरता, अस्वस्थता, संसाधनों की उपलब्ध ना होना, भेदभाव, राजनीतिक स्वतंत्रता ना होना, ये भी गरीबी रेखा में शामिल होने चाहिए। निर्धनता निवारण योजना का उद्देश्य मानवीय जीवन में सर्वगुण सुधार लाना होना चाहिए और ये बातें भी होनी चाहिए कि मनुष्य अधिक स्वस्थ, सुपोषित, ज्ञानवर्धक, संपन्न सामाजिक जीवन में भागीदारी कर सके। मतलब ऐसा व्यक्ति का विकास करना चाहिए कि जो स्वस्थ हो, किसी प्रकार का उसमें कुपोषण ना हो, शिक्षित हो और संपन्न हो, मतलब गरीबी रेखा से ऊपर उसका विकास हो। तो इन सब बातों को अर्थशास्त्रियों ने कहा है कि नागरिक स्वतंत्रता भी होनी चाहिए उस व्यक्ति के पास, तभी हम उसको मानेंगे कि वो गरीबी रेखा से ऊपर है। तो हमारी सरकार दावा करती है समय समय पर कि संवृद्धि की उच्च दर, कृषि उत्पादन में वृद्धि, ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार और 1990 के दशक के बाद आर्थिक सुधार कार्यक्रमों से निर्धनता के स्तर में काफ़ी कमी आई है। किंतु अर्थशास्त्रियों को सरकार के इस दावे पर संदेह है। उनका मत है कि इन आंकड़ों को जब एकत्रित किया जाता है तो उसमें कई चीज़ें शामिल नहीं की जाती हैं। निर्धनता रेखा के आकलन में निर्धनतों, निर्धनों की कम संख्या दिखाई जाती है, डाटा या आंकड़ों का हेरफेर किया जाता है। अनेक विद्वानों ने कहा है कि सरकार को दूसरे प्रयास भी करने चाहिए। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित हमारे अमर्त्य सेन जी ने भी एक सूचकांक का विकास तैयार किया, जिसे सेन सूचकांक का नाम दिया जाता है। इससे भी निर्धनता के अंतराल सूचकांकों के आधार पर निर्धनता को मापा जा सकता है। भारत में निर्धनता की प्रवृत्ति 1973 से 2000 के बीच जो डाटा दे रखा है उसके आधार पर ये देखेंगे। निर्धनों निर्धनों की जो संख्या थी ये ग्रामीण क्षेत्रों में है, दिखा रहे हैं, और दूसरी है ये शहरी क्षेत्रों में निर्धनता। तो दोनों जगह आप देख रहे हैं आंकड़े, और इस प्रकार बाद में ग्रामीण क्षेत्रों में इस प्रकार आंकड़े यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। व्यक्ति गणना के अनुपात है यहाँ पे, और ये शहरी क्षेत्रों में है। भारत में निर्धन निर्धनों की संख्या, जब निर्धनों की संख्या का अनुमान निर्धनता रेखा के नीचे लगाया जाता है तो उसको व्यक्ति गणना अनुपात विधि भी कहा, कहा जाता है इसको। भारत में बसे निर्धनों की कुल संख्या अगर हम जानेंगे वो कहाँ रहते हैं और कुछ वर्षों से उनकी संख्या में कमी आई है कि नहीं, इस प्रकार का तुलना अनुपात और प्रतिशत के रूप में हम कर सकते हैं। हम व्यक्तियों की निर्धनता के विभिन्न स्तरों और विभिन्न प्रांतों में समय समय पर उनका प्रसार की जानकारी हमें प्राप्त होती रहती है। तो ये जो आंकड़े इसमें दिखा रहे हैं, राष्ट्रीय प्रतिदर्शन सर्वेक्षण के द्वारा जो आंकड़े हमें प्राप्त हुए हैं, हम उसको यहाँ पे दिखा सकते हैं। कुछ राज्यों में निर्धनता रेखा से नीचे वाली जनसंख्या 1973 और 2000 में कैसी थी? तो हमारे यहाँ आप देख रहे हैं, ये 1973-74 और सफ़ेद रंग दिखा रहे हैं, ये जो यहाँ पे 1990 से 2000 के बीच। तो सबसे ज़्यादा निर्धन हमारे देश में उड़ीसा राज्य में थे, जो आपको देख रहे हैं काले रंग से दिखा रखे हैं, और थोड़ा इसमें निर्धनता में कमी आई है जो वाइट कलर का। उसका बिहार में है साठ प्रतिशत के करीब, और यहाँ पे आप देख रहे हैं व्हाइट रेखा है। तो इस प्रकार हर राज्य में आप देख रहे हैं, यहाँ पे पश्चिम बंगाल में निर्धनता बढ़ी है, जबकि और राज्यों में निर्धनता थोड़ा कम हुई है, यहाँ बढ़ी है, लेकिन 1999 और 2000 में यहाँ भी कमी आई है। तो इस आंकड़ों से पता चलता है कि 1973-74 में हमारे यहाँ निर्धनता काफ़ी ज़्यादा थी और 1999 और 2000 में निर्धनता में कमी आ रही है, और सबसे ज़्यादा कमी गुजरात में हुई है निर्धनताओं में। ऐसी राजस्थान में भी निर्धन लोग कम आए हैं, पहले से कम हुए हैं। लेकिन उड़ीसा बिहार में निर्धनता कम तो हुई है, लेकिन बहुत ज़्यादा कमी नहीं आई है। तो इसका अर्थ है कि तीन चौथाई से अधिक निर्धन गांव में बसे हैं। हमारे देश में अधिकतर जो निर्धन लोग हैं गांव में बसे हैं। ग्रामीण क्षेत्रों की निर्धनता अब शहरों की ओर आ रही है। मतलब जब लोगों को रोजगार नहीं मिलता है तो वो शहरों की तरफ आ जाते हैं रोजगार की तलाश में। 1990 के दशक में जहां ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनों की निरपेक्ष संख्या में कमी आई, वहीं शहरी क्षेत्रों में उनकी संख्या में कुछ वृद्धि दिखाई पड़ रही है। वैसे शहरी और ग्रामीण दोनों ही क्षेत्रों में निर्धनों की संख्या अनुपात निरंतर कम हुआ है। हम देख सकते हैं 1973 और 2000 की अवधि में निर्धनों की संख्या व अनुपात दोनों में कमी आई है। इससे पता चलता है कि आ, हमारे देश में जो परिणाम है, निर्धनता की संख्या में जो कमी आई है, लेकिन बहुत ज़्यादा कमी नहीं आई है, तो परिणाम उत्साह उत्साहवर्धक ज़्यादा नहीं रहे हैं। और निर्धनतों की जो कमी हो रही है उसकी गति काफ़ी धीमी है।
इस प्रकार भारत के 70 प्रतिशत निर्धन केवल पाँच राज्यों में सीमित हैं और ये राज्य हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। इन क्षेत्रों में हमारे देश के 70 परसेंट लोग निर्धन हैं। ये भी ध्यान देने की बात है कि उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में इन राज्यों की आधी से अधिक आबादी निर्धन रेखा के नीचे रह रही थी, पर 1999-2000 में केवल बिहार और उड़ीसा ही ऐसे हैं जिन, जिनमें निर्धनता रेखा से नीचे रहने वालों की संख्या अधिक है। यद्यपि इन राज्यों में भी निर्धनता का अनुपात कम हुआ है, पर अन्य राज्यों की अपेक्षा इनकी सफलता ना के बराबर है। यदि गुजरात को देखो तो उन्नीस सौ तिहत्तर दो हज़ार के बीच निर्धनता रेखा से नीचे का अनुपात 48 प्रतिशत से कम होकर 15 प्रतिशत रह गया। अर्थात गुजरात में निर्धन रेखा से नीचे रहने वाले लोगों की संख्या काफी कम हुई है। और पश्चिम बंगाल यहाँ भी दो तिहाई कम करने में, अर्थात तिरसठ से सत्ताईस करने में भी सफलता मिली है। तो ये था हमारा आंकड़ा। और यहाँ पर ये भी दिखाया गया है कि पहले की तुलना में अब जो हमारा ग्रामीण क्षेत्र है और शहरी क्षेत्र है, इसमें भी निर्धनता गांव की अपेक्षा शहरों की तरफ बढ़ी है।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube चैनल को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube चैनल को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।